pTron का और एक tws आ चुका है। pTron का bassbuds 992 active noise cancellation के साथ। मेरा नाम है तन्मय, आप देख रहे हैं Tech Unique. Let's start the video. आप देख सकते हैं ये है अमेजॉन का पैकेज। मैंने जो है इसे अमेजॉन से ऑर्डर कर लिया था। सोलह सौ रुपये में मुझे जो है ये मिल गया था। तो आप देख सकते हैं ये है बिल, मैंने जो है इसे खुद ऑर्डर करा है। बिल्कुल भी मत कहना कि ये जो है स्पॉन्सर्ड वीडियो है, बिल्कुल भी स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, ये मैंने जो है खुद ही ऑर्डर करा है। यहाँ पे ये आप देख सकते हैं pTron का bassbuds 992 ANC true wireless earbuds लिखा हुआ है। अब जल्दी से इसे ओपन कर लेते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने अभी तक इस प्रोडक्ट को छुआ भी नहीं है और आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो है अभी से ये देख सकते हैं बाहर ऐसा निकला हुआ है। ये है इनके प्रोडक्ट का पैकेजिंग। तो यार यहाँ पे pTron वालों अगर देख रहे हो तो देखो जरा आपके पैकेजिंग की तरफ। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे बॉक्स ओपन करते ही सबसे पहले जो है आपको देखने को मिलता है यहाँ पे बड्स। बड्स जो है यहाँ पे काफ़ी अच्छे तरीके से रखा गया है। वाइट कलर का मैंने यहाँ पे बाय करा है, इसको निकाल लेते हैं बाहर। इसके नीचे आपको देखने को मिलता है यहाँ पे इसका केस, जो कि यार यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहा है देखने में और ओवरऑल जो है यहाँ पे फिनिशिंग बहुत ही अच्छा दे रहा है। इसको रखते हैं साइड में। बॉक्स में आपको देखने को मिलता है एक्स्ट्रा ईयर टिप्स और एक यूएसबी टाइप सी का केबल। काफ़ी अच्छा लगा देख करके। बट यार यहाँ पे वही वाली बात है कि इन्होंने जो है बॉक्स में मैनुअल नहीं दिया है। ये यहाँ पे इनका कुछ वारंटी कार्ड है और यहाँ पे इन्होंने एक क्यूआर कोड चिपका दिया है जो कि मुझे बिल्कुल भी नहीं पसंद। यहाँ पे जो है एक प्रॉपर मैनुअल देना चाहिए इनको। अगर कोई भी इस ईयरबड्स को थर्ड टियर वाले सिटी में खरीदता है जिसके पास इंटरनेट की सुविधा बहुत ही ज़्यादा कम है, तो वो यार यहाँ पे इस क्यूआर कोड को स्कैन करेगा, फिर वो एक फॉर्म आता है एक पूरा एक पेज का, वो फिल करेगा, उसके बाद उसको मैनुअल देखने को मिलेगा। तो यार ये आप दे ही रहे हो, इतना पेपर खर्चा कर ही रहे हो, तो यार एक मैनुअल यहाँ पे इंक्लूड कर ही दो। यहाँ पे ओवरऑल इतना ही था इस बॉक्स में। अब बॉक्स को रख लेते हैं साइड में। सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे इसकी बिल्ड क्वालिटी के बारे में। यहाँ पे आपको जो है ग्लॉसी फिनिशिंग देखने को मिलता है। यहाँ पे जो है ये ग्लॉसी फिनिश काफी ज्यादा डस्ट मैग्नेट है। ये जो है मैंने यहाँ पे व्हाइट कलर में बाय किया है। मुझे ऐसा लग रहा है कि इसको छह महीने यूज करते करते जो है ये काफी ज्यादा येलो हो जाएगा। ओवरऑल अगर मैं बात करना चाहूँ प्लास्टिक की क्वालिटी अच्छी है और यहाँ पे जो है केस काफी ज्यादा भारी है क्योंकि इसमें जो है बैटरी काफी अच्छा खासा देखने को मिलता है। वहीं पर दोस्तों अगर मैं बात करूँ ये जो है बड्स भी आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी फिनिशिंग के साथ आता है, डिजाइन भी काफी अच्छी है। बस यहाँ पे मुझे एक चीज खराब लगी है वो कि यहाँ पे आपको जो एक एलईडी इंडिकेटर देखने को मिलता है जो कि यहाँ पे ब्लू और रेड कलर का ब्लिंक करता रहता है। तो आप इसे जब पहनोगे यार तो ये जो है यहाँ पे ब्लिंक करता रहेगा। बाकी यार यहाँ पे आपको एक मैं ओवरव्यू दे देता हूँ। नीचे की तरफ जो है आपको एक एलईडी इंडिकेटर देखने को मिलता है, एक यूएसबी टाइप सी का पोर्ट देखने को मिलता है जिससे आप जो है ऐसे चार्ज वगैरह कर सकते हैं। हिंज की क्वालिटी ठीक ठाक है, थोड़ी सी और अच्छी होनी चाहिए थी। कनेक्टिविटी में यहाँ पे आपको ब्लूटूथ 5.0 देखने को मिलता है। यहाँ पे pTron वालों का खुद का tws आता है हजार रुपए में, जिसमें आपको ब्लूटूथ 5.1 देखने को मिलता है। अब यार यहाँ पे हल्का सा कॉस्ट कटिंग इन्होंने करने की कोशिश करी है ब्लूटूथ 5.0 देकर के, बट यहाँ पे जल्दी से इसको कनेक्ट कर लेते हैं। लिड ओपन करने के बाद जो है यहाँ पे आपके Phone में जाके रिफ्रेश कर लेना है। तो यहाँ पे जो है लिड ओपन करने के बाद आपके Phone में जो है नहीं आ पाता है ये, आपको जो है बड्स को बाहर निकालना पड़ता है केस में से।
अब आपको यहाँ पे रिफ्रेश करके दिखाता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं अब जो है लिख करके आ गया है ptron ANC, ऐसे नाम से यहाँ पे दिया गया है। जल्दी से इसको पेयर कर लेता हूँ। तो गाइस इसको कनेक्ट होने में यार काफ़ी ज़्यादा टाइम लग गया यार, यहाँ पे करीबन एक मिनट का टाइम अप्रॉक्सीमेट लग गया कनेक्ट होने में। तो ये चीज़ मुझे यहाँ पे थोड़ी सी खराब लगी है, कनेक्टिविटी में थोड़ा सा और फास्ट होना चाहिए था। बाकी अगर मैं बात करूँ यहाँ पे आपको हाई क्वालिटी कोडेक देखने को मिलता है, जो कि है यहाँ पे AAC का कोडेक। तो यार यहाँ पे पंद्रह सौ रुपये के हिसाब से सही है। अब गाइस इसको मैंने कनेक्ट कर लिया है, जल्दी से कुछ गाने वगैरह सुनते हैं और आपको बताता हूँ इसके साउंड क्वालिटी के बारे में। जल्दी से इसको पहन के देखते हैं इसकी फिटिंग कैसी है। ओके, फिटिंग काफ़ी अच्छी है। यहाँ पे आप इसे यूज़ कर सकते हैं रनिंग में और जॉगिंग में। तो यहाँ पे मैंने जो है दो तीन गाने सुने, इसमें मुझे जो है इसकी साउंड क्वालिटी अच्छी लगी है यार। यहाँ पे जो बेस है उसे काफ़ी अच्छे तरीके से ट्यून करा गया है, ट्रेबल्स भी जो है बहुत ही अच्छे तरीके से ट्यून करा गए हैं, हाइज मिड्स एंड लोज काफ़ी डिटेल में है और अच्छे तरीके से ट्यून भी करे हैं इन्होंने। वहीं पे अगर मैं बात करूँ इसके ANC की, तो गाइस यहाँ पे आपको ANC जो है पंद्रह सौ रुपये के हिसाब से अच्छा काम करता हुआ दिखता है। यहाँ पे जो फ़ैन का आवाज़ है वो यहाँ पे काफ़ी हद तक कैंसिल आउट कर देता है। बाकी अगर आपके सामने कोई खड़े होकर बात करता है और अगर आप गाने सुन रहे होते हैं तो आपको जो है बिल्कुल भी उस बंदे का आवाज़ सुनाई नहीं देगा। और अगर आप जो है गाने नहीं सुन रहे होते हैं, अगर आपके सामने कोई एक बंदा खड़े होकर बात कर रहा है तो आपको जो है उस बंदे का आवाज़ सुनाई देगा। ओवरऑल यहाँ पे अगर आप ANC ऑन रखते हैं तो यहाँ पे बेस में जो है कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिल रहा है। ANC ऑन रखने के बाद भी जो है बेस काफ़ी अच्छा आ रहा था। ओवरऑल साउंड क्वालिटी के मामले में मैं इसको रेटिंग देना चाहूँगा 4.4 आउट ऑफ 5। साउंड क्वालिटी की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे माइक्रोफोन को देख लेते हैं। यहाँ पे जो है अब मैं आपको माइक्रोफोन का सैंपल देने वाला हूँ, तो ये रहा आपके सामने माइक्रोफोन सैंपल।
तो अभी अभी जो आवाज़ सुन रही है रिकॉर्ड हो रहा है यहाँ पे इसके माइक्रोफोन से। और गाइस अभी जो है मैंने सिर्फ और सिर्फ एसी ऑन रखा है ताकि आपको यहाँ पे पता चले कि कैसा जो है आपको इसका माइक्रोफोन का परफॉर्मेंस सुनने में आ रहा है, कैसा मेरा आवाज़ आ रहा है आपको सुनने में, वो आपको यहाँ पे सुन करके जज करना है। बाकी यार यहाँ पे जो है मैं इसके बाद वाले रिकॉर्डिंग में फ़ैन चालू करने वाला हूँ। तो अभी जो है मैंने फ़ैन ऑन कर लिया है ताकि यहाँ पे आपको पता चले कि कितना जो है ये नॉइस कैप्चर कर रहा है इसका माइक्रोफोन। और गाइज यहाँ पे जो है आपको कैसा मेरा आवाज़ सुनने में आ रहा है ये आपको सुन करके जज करना है। बाकी इसका माइक्रोफोन मुझे प्राइस के हिसाब से सही लगा है।
आगे बढ़ते हैं टच कंट्रोल्स की तरफ। यहाँ पे जो है आपको इस वाले पार्ट में टच कंट्रोल देखने को मिलता है। काफ़ी अच्छी क्वालिटी का टच कंट्रोल्स है, सेंसिटिव है, काफ़ी बढ़िया है। एक टैप में जो है, सिंगल टैप में जो है यहाँ पे गाने प्ले पॉज हो जाते हैं, डबल टैप में जो है यहाँ पे गाने नेक्स्ट और प्रीवियस चले जाते हैं। और गाइस यहाँ पे अगर आप टैप एंड होल्ड करके रखते हैं राइट साइड वाले tws में, तो गाइस यहाँ पे जो है आपको यहाँ पे ANC ऑन होता हुआ दिखेगा। ओवरऑल टच कंट्रोल्स काफ़ी अच्छे लगे मुझे। आगे बढ़ते हैं कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की तरफ। यहाँ पे जो है आपको I P x four की रेटिंग देखने को मिलती है, साथ में आपको यहाँ पे ANC मिल जाता है। और गाइज यहाँ पे जो है ptron वालों ने ये भी कहा है कि आपको जो है लो लेटेंसी देखने को मिल रहा है। हालांकि दोस्तों यहाँ पे मैं आपको गेमिंग के लिए ये ईयरबड रिकमेंड नहीं करूँगा। बाकी यहाँ पे ANC जो है बहुत ही अच्छी तरीके से काम करता है इसके प्राइस के हिसाब से। ओवरऑल यहाँ पे जो है एक्स्ट्रा फीचर्स के मामले में भी ठीक ठाक है। आगे बढ़ते हैं बैटरी लाइफ एंड चार्जिंग की तरफ। यहाँ पे जो है आपको केस में देखने को मिलता है पाँच सौ एम एच की बैटरी और आपको यहाँ पे बड्स में देखने को मिलता है चालीस एम एच की बैटरी। तो यहाँ पे जो है ptron वालों ने क्लेम किया है कि आपको 20 घंटे का बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा।
अब यार मुझे एक बात समझ में नहीं आई कि इनके ईयरबड में जिसमें 400 सौ की बैटरी है उसमें भी 20 घंटे का बैटरी मिलेगा और जिसमें 500 सौ की बैटरी है उसमें भी आपको 20 घंटे का बैटरी बैकअप मिलेगा। तो ये मुझे बात ठीक से हजम नहीं हुई। बाकी यार यहाँ पे मैं अपने एक्सपीरियंस की बात करूँ तो गाइस यहाँ पे जो है ये आपको आराम से 18 से 19 घंटे का बैटरी बैकअप दे देगा अगर आप ANC ऑन रखते हैं तो। अगर आप ANC को ऑफ रखते हैं तो आपको यहाँ पे 20 घंटे का बैटरी बैकअप मिल सकता है। वहीं पर मैं बात करूँ चार्जिंग की तो गाइस यहाँ पे आपको जो है यूएसबी टाइप सी का पोर्ट देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको कोई भी प्रकार का फास्ट चार्जिंग नहीं मिलता है। ये थोड़ी सी यहाँ पे मुझे खराब बात लगी है। थोड़े से कॉन्स की अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे आपको जो है सबसे पहला कॉन ये मैं कहना चाहूँगा कि ptron के बारे में यार यहाँ पे जो है आपको एक मैनुअल इंक्लूड कर देना चाहिए था बॉक्स में, और यहाँ पे जो है हल्का सा और थोड़ा सा हल्का सा जो है बिल्ड क्वालिटी को इम्प्रूव कर सकते हैं। यहाँ पे जो है आपने प्लास्टिक की हिंज दी है, इसके जगह पे अगर आप मेटल का हिंज देते तो थोड़ा सा और बढ़िया हो जाता। बाकी यार यहाँ पे काफ़ी अच्छा tws है, मेरी तरफ से ये जो है रिकमेंडेड रहेगा। पंद्रह सौ रुपये के अंडर में आपको यहाँ पे ANC देखने को मिल रहा है, वो भी इतने अच्छे साउंड क्वालिटी के साथ। काफ़ी बढ़िया बात लगी है मुझे यहाँ पे। आप इस tws को आराम से डे टू डे लाइफ में गाने वगैरह सुनने के लिए यूज़ कर सकते हैं। इतना ही था इस वीडियो में। अगर आपको ये tws बाय करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से जाके आप बाय कर सकते हैं। इतना ही था इस वीडियो में। आपका इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।